हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आयुष्मान अकेडमी के यूट्यूब चैनल में। हम ELECTRICAL मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट यूनिट को डिस्कस कर रहे थे और लास्ट के लेक्चर के अंदर हमने इंडिकेटिंग टाइप इंस्ट्रूमेंट के पहले प्रकार यानी MOVING आयरन टाइप इंस्ट्रूमेंट के बारे में डिस्कशन कर लिया था। हमने वहाँ पे क्या जाना था कि जो MOVING आयरन टाइप इंस्ट्रूमेंट है ना, वो भी बेसिकली दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? एक तो आकर्षण यानी अट्रैक्शन टाइप इंस्ट्रूमेंट थे और दूसरे रिपल्शन यानी विकर्षण टाइप इंस्ट्रूमेंट थे। वहाँ पर हमने क्या जाना था कि जो पॉइंटर होता है ना मीटर का, वो किस हिसाब से घूमता है, वो हमेशा उसके स्पिंडल के ऊपर निर्भर करता है और अगर स्पिंडल घूमेगा ना तो वो पॉइंटर भी घूमेगा। हमने MOVING आयरन टाइप इंस्ट्रूमेंट में क्या जाना था कि जो स्पिंडल होता है ना, उस स्पिंडल के ऊपर हमने एक मृदु मृदु लोहा यानी सॉफ्ट आयरन के पीस को वहां पे अटैच किया था और वो जो मृदु लोहा या जो सॉफ्ट आयरन का पीस था ना, वो चुंबकीय क्षेत्र के ऊपर निर्भर करते हुए वहां पे आकर्षित या विकर्षित हो रहा था। और जब वो पीस आकर्षित या विकर्षित हो रहा था ना, तो जैसे ही वो आकर्षित हो रहा है या विकर्षित हो रहा है तो उसके घूमने या उसके मूवमेंट के साथ ही जो स्पिंडल था ना मीटर का, वो भी मूव हो रहा था और उसके साथ ही क्या मूव हो रहा था, इंडिकेटर भी मूव हो रहा था। ठीक है, क्योंकि वहां पे हमने सॉफ्ट आयरन पीस यानी आयरन का इस्तेमाल करा था, इसलिए हम लोग उन इंस्ट्रूमेंट को क्या बोल रहे थे, MOVING आयरन टाइप इंस्ट्रूमेंट बोल रहे थे। अब हम लोग जो नेक्स्ट टाइप पढ़ेंगे इंडिकेटिंग टाइप इंस्ट्रूमेंट का, उसको हम लोग बोलते हैं MOVING COIL टाइप इंस्ट्रूमेंट। अब इसको हम लोग MOVING COIL टाइप इंस्ट्रूमेंट क्यों बोलेंगे? इसको इसलिए बोलेंगे क्योंकि यहाँ पे जो MOVING पार्ट यानी जो स्पिंडल है ना, वो मूव किसके हिसाब से होएगा, वो हमेशा जब भी मूव होएगा ना तो वो कुंडली के ऊपर निर्भर करेगा, इसलिए हम लोग इसको MOVING COIL टाइप इंस्ट्रूमेंट बोलते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे जब हम हम MOVING COIL टाइप इंस्ट्रूमेंट की बात करते हैं तो ये भी दो प्रकार के होते हैं। उनमें से जो पहला प्रकार है उसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे, जिसका नाम है P M M C type instrument. P M M C का पूरा नाम होता है permanent magnet moving coil type instrument. जैसा ही कि इसके नाम से ही प्रदर्शित हो रहा है, इस टाइप के इंस्ट्रूमेंट के अंदर हम लोग क्या करेंगे, एक PERMANENT MAGNET यानी स्थायी चुंबक का उपयोग करेंगे। ठीक है, मैं इसके डायग्राम को बनाता हूं और अब हम लोग इसको समझने की कोशिश करते हैं। ठीक है, अब जब भी हम लोग इसके डायग्राम की बात करेंगे या इसके कंस्ट्रक्शन की बात करेंगे तो यहाँ पे क्या होएगा, PERMANENT MAGNET रहेगा। तो हम लोग जैसे अगर PERMANENT MAGNET को बनाते हैं ना, तो PERMANENT MAGNET इस हिसाब से रहेगा। देखिए ना, ऐसे जैसे ये PERMANENT MAGNET बना हुआ है। ठीक है, और जैसे इनमें से कोई भी एक भाग, जैसे हमने इसको उत्तरी दक्षिणी ध्रुव बोल दिया, इसको उत्तरी ध्रुव बोल दिया। ठीक है, ये जरूरी नहीं है कि इस साइड दक्षिणी ध्रुव हो और इस साइड उत्तरी ध्रुव हो, ये सिर्फ मैंने आपको समझाने के लिए लिखा है कि भाई हमने एक साइड तो एक ध्रुव रहेगा और दूसरी साइड क्या रहेगा, दूसरा ध्रुव रहेगा। ठीक है, अब जब भी अपन इसकी बात करते हैं कि भाई ये जो रहेगा ना, मतलब ये जो दोनों के दोनों ध्रुव है ना, इन दोनों के बीच में हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे एक कुंडली की स्थापना करते हैं। किस चीज की? कुंडली की। और वो जो कुंडली रहती है ना, वो सॉफ्ट आयरन के पीस के ऊपर ऐसे आयताकार या वर्गाकार रूप से क्या रहती है, लपेटी हुई रहती है। ठीक है, और ये जो कुंडली रहेगी ना, जिस भी फ्रेम के ऊपर लपेटी हुई है, वो फ्रेम हमेशा जो अपना स्पिंडल रहता है ना, क्या रहता है, स्पिंडल रहता है ना, उस स्पिंडल के ऊपर क्या रहेगी, लगी हुई रहेगी। ठीक है, अब इस ही स्पिंडल के ऊपर ऊपर की साइड और नीचे की साइड नियंत्रक बल के लिए यहाँ पे क्या लगा हुआ रहेगा, यहाँ पे नियंत्रक बल के लिए जो स्प्रिंग होती है वो स्प्रिंग क्या रहेगी, लगी हुई रहेगी। ठीक है, अब इसी स्पिंडल से यहाँ पे क्या लगा हुआ रहेगा, पॉइंटर लगा हुआ रहेगा। इस प्रकार से इसकी क्या रहती है, एक तरीके से इसकी संरचना रहती है। ठीक है, अब जैसे इसके बारे में अगर अपन बात करेंगे तो मैंने क्या बोला कि यहाँ पे एक फ्रेम है, इस फ्रेम के ऊपर हमने क्या कर दिया, कुंडली को बांध दिया। और ये जो फ्रेम है, ये फ्रेम किसके ऊपर लगा हुआ है, एक स्पिंडल के ऊपर लगा हुआ है, जो कि क्या है, घूमने वाला भाग है। और इसी से हमने क्या कर रखा है, पॉइंटर लगा रखा है, यहाँ पे कहीं पे स्केल रहेगी। ठीक है, अब जैसे अगर इस इंस्ट्रूमेंट की अपन बात करेंगे ना, तो ये इंस्ट्रूमेंट का कार्य सिद्धांत क्या रहेगा? सिद्धांत ये रहेगा कि अपने को पता है कि जब भी हम लोग किसी भी धारावाही चालक को किसी चुंबकीय क्षेत्र के अंदर रखते हैं ना, तो उस धारावाही चालक के ऊपर एक बल लगता है, ठीक है। और उस बल को हम लोग किससे प्रदर्शित करते हैं, बी I L से, ठीक है। उस चीज को अपन अभी डिस्कस भी करेंगे। तो जब भी वो बल लगेगा ना, वो बल क्या करता है, वो बल हमेशा चुंबकीय क्षेत्र से बाहर की तरफ उस चालक को धकेलता है, ठीक है। अब जैसे ये चालक जो कि इस फ्रेम पे लगा हुआ है, वो अगर बाहर की साइड में धकेला जाएगा तो क्या होएगा, ये एक तरीके से ये जो फॉर एक तरीके से जो अपन ने फर्मा बनाया हुआ है, ये फर्मा क्या होएगा, ऐसे घूमेगा। और जैसे ये घूमेगा ना, तो इसके घूमने के साथ ये स्पिंडल भी घूमेगा, और स्पिंडल के घूमने के साथ क्या होएगा, ये पॉइंटर भी घूमेगा और किसी भी नियत वैल्यू पे जाने की कोशिश करेगा। अब क्योंकि यहाँ पे हमने क्या कर रखा है, दो बाल कमानियां लगाई हुई है या फिर जो स्प्रिंग लगाई हुई है, ये स्प्रिंग क्या करेगी, यहाँ पे नियंत्रक बल का कार्य करेगी और किसी भी एक निश्चित स्थान के ऊपर क्या करेगी, इस पॉइंटर को रोक लेगी, ठीक है। यहाँ पे एक चीज और ध्यान में रखने वाली है कि हमने जो ये दो ध्रुव इस्तेमाल करे ना, ये दोनों साइड में, ठीक है, इस ध्रुव के अंदर हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे स्थायी चुंबक इस्तेमाल कर रहे हैं। मैंने बता दिया क्या है, स्थायी चुंबक इस्तेमाल कर रहे हैं। और इस ध्रुव का जो बाहर वाला सिरा है, जो कि ये मैंने बनाया हुआ है, इसमें यहाँ पे मैंने बेलनाकार और इस साइड भी बेलनाकार जो पार्ट बनाया है, ये पार्ट हम लोग किससे बनाते हैं, ये हमेशा लोहे से बनाते हैं। किस चीज से बना रहे हैं हम लोग, लोहे या ना आयरन से बना रहे हैं। ये क्यों बना रहे हैं, इसका कारण है, इसका ये कारण है कि अगर आप बेलनाकार आकृति में यहाँ पे लोहा बनाओगे ना, तो यहाँ पे अपने को दो लाभ होंगे। क्या बोल रहा हूं मैं, ये लोहे लगाने का, देखिए आयरन आयरन लगाने का लाभ या कारण, ठीक है, लगाने का कारण, ये कारण मतलब ये आयरन कहाँ लगा हुआ है, मैंने ऐसे बताया कि ये जो ध्रुव है ना, इस ध्रुव के बाहरी सिरे के ऊपर बेलनाकार आकृति में हमने क्या लगाया है, आयरन लगाया है। ये इसलिए लगाया है क्योंकि ये जो आयरन रहता है ना, इस आयरन की सहायता से इसके द्वारा, इन ध्रुवों के द्वारा जो भी चुंबकीय क्षेत्र पैदा किया गया ना, वो क्योंकि बेलनाकार आकृति आपने बना ली तो इस बेलनाकार आकृति में क्या रहेगा, वो फैल पाएगा, ठीक है, यानी अच्छी तरीके से फैल पाएगा। अगर ये आयताकार होता ना तो ये आयताकार क्या होता, बिल्कुल सीधी लाइनें जाती, ठीक है, जैसे ये आयताकार है तो यहाँ पे क्या रहता है, इस आयत के शेप के अंदर ही जाती। अब क्योंकि आपने बेलनाकार बना दिया ना, तो ये यहां तक भी फैल पाएगी, ठीक है, यानी ऊपर और नीचे की साइड में भी क्या पाएगी, फैल पाएगी, ठीक है। तो इसका एक तरीके से जो कार्य रह गया, ये जो लोहा लगाया है अपन ने या आयरन का पीस लगाया, इसका क्या कार्य रह गया, ये जो चुंबकीय क्षेत्र है ना, चुंबकीय चुंबकीय क्षेत्र को, किसको, चुंबकीय क्षेत्र को यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्म यानी बराबर रूप से, बराबर, यूनिफॉर्म मतलब बराबर रूप से, यूनिफॉर्म यूनिफॉर्म बराबर रूप से फैलाना इसका कार्य रहेगा, ठीक है। एक तो ये कार्य रहेगा और दूसरा अपने को क्या पता है कि जो लोह पदार्थ होता है ना, यानी जो लोहा रहता है ना, वो अगर अपने चुंबकीय क्षेत्र के अंदर लगाया तो वो जो लोहा है वो चुंबकीय क्षेत्र के रिलक्टेंस को कम करने के काम में आएगा, ठीक है। और रिलक्टेंस यानी जैसे रिलक्टेंस क्या होता है, ये रिलक्टेंस अपन ने चुंबकीय क्षेत्र वाली यूनिट में भी डिस्कस किया है, पर फिर रिलक्टेंस क्या होता है, रिलक्टेंस जैसे प्रतिरोध धारा के लिए कार्य करता है ना, वैसे ही ये जो रिलक्टेंस जो प्रॉपर्टी है ये चुंबकीय क्षेत्र के लिए कार्य करती है। वहां पे हमने क्या पढ़ा था कि जो प्रतिरोध अगर कम रहता है तो चुंबकीय धारा अच्छी अच्छे तरीके से प्रवाहित होती है, तो यहाँ पे जो रिलक्टेंस है ना, वो रिलक्टेंस कम होएगा तो जो चुंबकीय क्षेत्र है ना वो अच्छी तरीके से क्या होएगा, प्रवाहित होएगा, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे जो दूसरा कारण है इस लोहे को लगाने का, वो क्या है, रिलक्टेंस को कम करना। किस चीज को कम करना, रिलक्टेंस को कम करना, ठीक है, ये इसका दूसरा कारण रहेगा, ठीक है। और मैंने क्या बता दिया, मैंने आ, हमने ये चीज डिस्कस कर ली कि भाई हमने क्या करा, यहाँ पे स्थायी चुंबक लगाया है। इस स्थायी चुंबक पे, क्योंकि ये स्थायी चुंबक है तो हमेशा से यहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र बना हुआ रहेगा, इस हिसाब से बना हुआ रहेगा, देखिए ना, ऐसे कुछ बना हुआ रहेगा। अब जैसे ही आपने क्या करा, इस चालक के थ्रू क्या करी, धारा प्रवाहित करी, क्योंकि देखिए मीटर क्या करेगा, अगर मीटर है तो आप श्रेणी क्रम में लगाओगे परिपथ के, और अगर वोल्ट मीटर है तो आप क्या करोगे, वहां पे समांतर क्रम में लगाओगे, ठीक है। जैसे ही ये श्रेणी समांतर क्रम में लगाया जाएगा तो क्या होएगा, इस कुंडली के अंदर से क्या प्रवाहित होगी, धारा प्रवाहित होगी। और जैसे ही धारा प्रवाहित हुई ना, तो यहाँ पे अपना सिद्धांत लग जाएगा। वो सिद्धांत क्या बोलेगा कि अगर आपने किसी चालक को धारावाही चालक को चुंबकीय क्षेत्र में रखा ना, तो उस चालक पे क्या लग जाएगा, बल लग जाएगा और ये क्या करने लग जाएगा, रोटेट करने लग जाएगा। ठीक है, यहाँ पे हमने ये जो दोनों की दोनों स्प्रिंग लगाई है ना, ये दोनों स्प्रिंग इस हिसाब से लगाई जाती है कि यहाँ पे जो ये ऊपर वाली स्प्रिंग अगर एक डायरेक्शन के अंदर आपने लपेटी है तो ये जो दूसरी जो स्प्रिंग रहेगी ना, ये क्या करेगी, उल्टी डायरेक्शन के अंदर लपेटी जाएगी। क्यों लपेटी जा रही है? ताकि यहाँ पे अगर घर्षण के कारण ताप के अंदर वृद्धि हो ना, तो वो ताप की वृद्धि क्या हो जाए, कम हो जाए। ठीक है, तो ये इसका कारण रहता है कि हमने एक दिशा के अंदर एक एक स्प्रिंग को लपेटा और दूसरी दिशा के अंदर दूसरी स्प्रिंग को लपेटा। ठीक है, अब जैसे इनके बलों के बारे में डिस्कस करेंगे, बल मतलब क्या, जो अपन तीन प्रकार के टॉर्क रहते हैं ना उनके बारे में डिस्कस करते हैं एक एक करके, जैसा कि हमने MOVING आयरन टाइप में डिस्कस करा था। ठीक है, अब आपने ये नोट कर लिया होगा, मैं इसको मिटा रहा हूं। अब जैसे हम लोग इसके पहले बल की बात करेंगे, पहला बल मतलब कौन सा बल, पहला बल होता है डिफ्लेक्टिंग टॉर्क, डिफ्लेक्टिंग या फिर आप इसको बोलते हो विक्षेपक बल, विक्षेपक बल। ठीक है, अब जैसे आप विक्षेपक बल की बात करोगे ना, तो मैंने जस्ट अभी बताया है कि यहाँ पे जो बल लगता है ना, वो बल किस हिसाब से लगता है। यहाँ पे एक नियम लगता है, आपको पता होगा कि जब भी अगर आप धारावाही चालक को चुंबकीय क्षेत्र के अंदर रखते हो ना, तो यहाँ पे एक बल फॉर्मूला आता है जिसको हम लोग बोलते हैं बी I L. ठीक है, यहाँ पे ये बी क्या होता है, चुंबकत्व, चुंबकत्व का घनत्व होता है। क्या होता है, घनत्व होता है। ठीक है, आई क्या होता है, ये जो धारा आपने प्रवाहित करी है इस चालक के अंदर से वो है। ये एल क्या है, ये एल यहाँ पे लंबाई है, किस चीज की, इस चालक की, जो चालक आपने लगाया है। ठीक है, अब क्योंकि अगर बाई चांस ये एक चालक और कुछ ही लंबाई का रहता ना, तब तो हम लोग इस फॉर्मूले को ऐसे के ऐसे रख देते, पर यहाँ पे क्या हो रहा है, आपको क्या दिख रहा है कि भाई यहाँ पे जो ये फॉर्मेट है ना, ये जो खांचा है ना, इस खांचे के ऊपर आपने क्या कर रखा है, कुंडली को बार बार लपेट रखा है। ठीक है, तो ये जो स्थिति रह जाएगी ना, ये स्थिति तो, तो एक तरीके से एक टर्न के लिए रह जाएगी, क्योंकि यहाँ पे हमने टर्न्स का इस्तेमाल करा है, इसलिए यहाँ पे ये स्थिति किसके लिए रह जाएगी, एक टर्न के लिए रह जाएगी। और बाई चांस आपने यहाँ पे एन टर्न रख रखे हैं, कितने एन टर्न रख रखे हैं ना, तो ये बल क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा एन बी I L. ठीक है, और इसके साथ के साथ आपने क्या कर रखा है, इसको एक आयताकार रूप दे रखा है। तो अगर आप इस आयत की जो चौड़ाई अगर बी से प्रदर्शित करते हो ना, किससे प्रदर्शित कर रहे हैं, अगर बी से प्रदर्शित कर रहे हैं ना, तो यहाँ पे जो टॉर्क रहेगा, टॉर्क क्या होता है अपने को पता होना चाहिए। टॉर्क को अपन बोलते हैं, टॉर्क का जो फॉर्मूला होता है ना, टॉर्क का फॉर्मूला होता है कि जो बल गुणा जो यहाँ पे एक तरीके से जो लंबवत दूरी रहती है ना, उसको हम लोग यहाँ पे गुणा करते हैं तो अपने को क्या मिल जाती है, टॉर्क मिल जाता है। ठीक है, तो लंबवत दूरी क्या है यहाँ पे अपन ने जस्ट बताया कि यहाँ पे जो ब्रेड्थ है उसको बी से अपन प्रदर्शित कर रहे हैं, तो लंबवत दूरी क्या हो गई, टॉर्क, यानी कौन सा टॉर्क है ये, डिफ्लेक्टिंग या विक्षेपक टॉर्क एफ, यानी क्या हो गया ये एन बी I L, और यहाँ पे लंबवत दूरी क्या है, बी है। ठीक है, और अपने को क्या पता है कि लंबाई इंटू बी यानी चौड़ाई क्या होता है, अपने को पता है लंबाई इंटू चौड़ाई आयत का क्षेत्रफल होता है। तो आप इस फॉर्मूले को ऐसे लिख सकते हो, एन बी आई गुणा ए। ए मतलब क्या है, यहाँ पे मैंने L into B को क्षेत्रफल से क्या कर दिया, प्रदर्शित कर दिया। अब अपने को क्या पता है, आप अगर यहाँ पे नोट कर पा रहे हो तो अगर आपने कोई भी इंस्ट्रूमेंट का संरचना करी ना, तो जो N रहेगा ना, वो N तो क्या है, टर्न है, वो टर्न हमेशा मीटर के बनाने के बाद से हमेशा क्या रहेंगे, स्थायी रहेंगे, यानी ये कांस्टेंट वैल्यू हो गई। जो चुंबकीय फ्लक्स है वो भी अगर धारा नियत आ रही है तो चुंबकीय फ्लक्स का घनत्व भी क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा, और उस कुंडली का क्षेत्रफल भी क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। तो आप क्या नोट कर पाओगे यहाँ पे कि जो डिफ्लेक्टिंग टॉर्क है ना या विक्षेपक बल है वो किसके ऊपर निर्भर कर गया, पूर्ण रूप से धारा के ऊपर निर्भर कर गया। यानी अगर ये तीन चीजें आप क्या मान रहे हो, कांस्टेंट मान रहे हो तो ठीक है। तो ये क्या हो गया, डिफ्लेक्टिंग टॉर्क हो गया। अब जैसे यहाँ पे हमने कौन सा कौन सी कंट्रोलिंग टॉर्क लगाया हुआ है, हमने यहाँ पे जो नियंत्रक बल लगाया हुआ है ना, वो स्प्रिंग कंट्रोल लगाया हुआ है। कौन सा लगाया हुआ है, स्प्रिंग कंट्रोल। ठीक है, तो अगर आप नियंत्रक बल की बात करोगे ना, किसकी बात करेंगे हम लोग, अगर हम लोग नियंत्रक बल की बात करते हैं, किसकी, नियंत्रक बल की, तो हम लोग उसको किससे प्रदर्शित करते हैं, टी सी से प्रदर्शित करते हैं। और क्योंकि यहाँ पे स्प्रिंग है तो वो किसके समानुपाती होएगा, थीटा के समानुपाती होएगा। थीटा क्या होता है, जीरो डिग्री, और जो डिफ्लेक्शन हुआ उसके बीच का क्या होता है, कोण होता है। ठीक है, अब ये थीटा के समानुपाती हुआ, और अपने को पता है कि जब भी अगर किसी भी पॉइंट के ऊपर अगर पॉइंटर रुकता है ना, तो टी सी किसके बराबर रहता है, हमेशा टी डी के बराबर रहता है। इसका मतलब जो कंट्रोलिंग टॉर्क है वो किसके बराबर समानुपाती हो गया, आई के बराबर हो गया, या आप ऐसे बोल सकते हो थीटा किसके समानुपाती हो गया, आई के समानुपाती हो गया। ठीक है, अब क्योंकि यहाँ पे ये पूर्ण रूप से बिल्कुल सीधे सीधे समानुपात पे है, ना तो यहाँ पे स्क्वायर है ना यहाँ पे साइन का एंगल है, इसका मतलब यहाँ से एक पॉइंट निकल के आएगा। क्या निकल के आएगा कि ये जो मीटर है ना, ये यूनिफॉर्म स्केल वाला मीटर होएगा। यूनिफॉर्म स्केल का मतलब क्या है कि जो आपने यहाँ पे परास इस्तेमाल किया है ना, वहाँ पे जो परास के खाने आपने बनाए हुए हैं वो खाने कैसे रहेंगे, शुरू से अंत तक कैसे रहेंगे, बराबर बराबर रहेंगे। तो ऐसे यहाँ पे नियंत्रक बल कार्य करता है। अच्छा, यहाँ पे अगर आप इस मीटर को देखोगे तो हमने यहाँ पे क्या इस्तेमाल कर रखी है, एक स्थायी चुंबक इस्तेमाल कर रखी है, दो स्थायी चुंबक इस्तेमाल कर रखी है। तो अपने को क्या बताया कि अगर आप अवमंदन की बात करोगे ना, तो अवमंदन में एक ऐसा प्रकार रहता है जिसके अंदर स्थायी चुंबक की आवश्यकता होती है। कौन सा प्रकार रहता है? वो प्रकार होता है एडी धारा प्रकार का अवमंदन। यानी यहाँ पे जो अवमंदन इस्तेमाल होएगा ना, क्या बोल रहा हूं मैं यहाँ पे अवमंदन, क्या बोल रहा हूं मैं यहाँ पे जो अवमंदन इस्तेमाल होएगा ना, यानी डैम्पिंग जो इस्तेमाल होएगी वो कौन सी रहेगी, एडी धारा, एडी धारा अवमंदन यहाँ पे उपयोग में लाया जाएगा। ठीक है, ठीक है। और वो जो कि अपने को पता है कि जो एडी धारा अवमंदन है ना, वो जो दोनों प्रकार के अवमंदन है उससे क्या रहता है, बहुत अच्छा रहता है। ठीक है, तो अगर आप पूरे इस मीटर को वापस अगर आप विश्लेषण करना चाहो तो यहाँ पे अपने को बहुत सारी, होप आपने ये नोट कर लिया हो, तो अपन आगे चलते हैं। अब जैसे अगर अब इसका पूरा विश्लेषण करना चाहें तो यहाँ पे अपने पास कुछ पॉइंट्स आते हैं बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्या आप नोट कर पाओगे। यहाँ पे अपन ने देखा, क्या देखा कि यहाँ पे पहला लाभ या इसका पहला पॉइंट हो गया कि इस जगह पे जो परास है ना, परास यानी स्केल, क्या बोल रहा हूं मैं, परास यानी स्केल क्या है, यूनिफॉर्म है। कैसे है, यूनिफॉर्म है, यानी बराबर बराबर आपने क्या कर रखा है, इसको बराबर रूप से, बराबर रूप से बटी हुई है, बटी हुई है। तो उससे अपने को क्या लाभ होता है, अगर ये स्केल कभी भी यूनिफॉर्म रहती है ना तो अपने को कोई भी रीडिंग इजीली रीड करने में सहायता प्रदान होती है। दूसरा पॉइंट आपने क्या यहाँ पे नोट करा होगा, आपने ये नोट करा है कि यहाँ पे जो अवमंदन है ना, वो अवमंदन कौन सा इस्तेमाल हो रहा है, हो सकता है यहाँ पे एडी धारा धारा अवमंदन अवमंदन का उपयोग उपयोग दक्षतापूर्वक दक्षतापूर्वक किया जाएगा। ठीक है, यहाँ पे एक और लाभ अपने को मिलता है कि यहाँ पे जो शक्ति की खपत रहती है ना, शक्ति की खपत वह कम रहती है। ठीक है, कम रहती है। ठीक है, ये इसके जैसे लाभ हो गए। यहाँ पे अगर आप हिस्टेरेसिस क्षति की बात करोगे ना तो वो हिस्टेरेसिस क्षति भी क्या रहेगी, कम रहेगी, इस क्षति क्या रहेगी, कम रहेगी। क्या रहेगी, कम रहेगी। तो ये इसके जैसे लाभ हो जाते हैं। और अगर आप हानियों की बात करोगे तो यहाँ पे हानि क्या देखने को मिलेगी, ठीक है, हानि क्या देखने को मिलेगी, सबसे बड़ी हानि तो ये है कि आप अगर MOVING आयरन से इसकी तुलना करते हो ना, तो वहाँ पे तो आपका जो स्ट्रक्चर था वो बहुत सिंपल सा था। वहाँ पे अपन ने क्या करा था, एक सिर्फ पीस लगाया था लोहे का। यहाँ पे आपने क्या करा, एक खांचा बनाया, उसके ऊपर कुंडली बांधी है। तो अगर आप तुलनात्मक रूप से देखोगे ना, तो यहाँ पे ये जो मीटर है उसकी तुलना में क्या रहेगा, महंगा रहेगा। क्या रहेगा, महंगा रहेगा। क्या रहेगा, महंगा रहेगा, ठीक है। और अगर आप यहाँ पे और क्या चीज़ देखोगे, आप यहाँ पे अगर नोट करोगे ना, तो यहाँ पे हमने क्या इस्तेमाल कर रखा है, यहाँ पे हमने स्थायी चुंबक इस्तेमाल कर रखी है। और स्थायी चुंबक के बारे में अपने को क्या पता है कि जो स्थायी चुंबक होती है ना, वो एक समय के बाद अपनी प्रॉपर्टीज़ को क्या करने लग जाती है, लूज करने लग जाती है, ठीक है। तो क्या होएगा उम्र के साथ, क्या बोल रहा हूँ मैं, प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी का मतलब क्या होता है, अपने क्या बताया, जो चुंबक रहती है ना, चुंबक की प्रॉपर्टी क्या रहती है, चुंबक की प्रॉपर्टी रहती है कि उसके अंदर जो चुंबकत्व का गुण है, ठीक है। तो उम्र के पास साथ उसके प्रॉपर्टी कम होने का मतलब क्या है कि वो जो चुंबकत्व का गुण है ना, वो कम हो जाएगा। और चुंबकत्व का अगर गुण कम रहेगा ना, तो यहाँ पे धारा प्रवाहित होने के बाद इसके अंदर फॉर्मेट के अंदर, इस कुंडली के अंदर धारा प्रवाहित होने के बाद जो बल लग रहा था ना, वो बल क्या हो जाएगा, तुलनात्मक रूप से समय के साथ क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। और अगर वो बल कम होएगा तो इसकी दक्षता, यानी वो जो विक्षेपक होने के बाद जो पॉइंटर दिखा रहा है ना, वो वैल्यू दिखाना, एग्जैक्ट दिखाना कम कर देगा या बंद कर देगा, ठीक है। यानी इसकी दक्षता क्या हो जाएगी, घट जाएगी, ठीक है। यानी उम्र के साथ, क्या बोल रहा हूं मैं, उम्र के साथ इसकी इसकी दक्षता घट जाएगी, घट जाएगी, ठीक है। ये इसकी हानियां हैं। लाभ क्या क्या पढ़े अपन ने, लाभ ये पढ़े कि यहाँ पे जो परास है वो क्या है, यूनिफॉर्म है, परास है वो यूनिफॉर्म यानी बराबर रूप से बटा हुआ है। दूसरा क्या पढ़ा अपन ने लाभ के, यहाँ पे एडी धारा अवमंदन का उपयोग किया जा रहा है, जिससे इसकी दक्षता क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। यहाँ पे एक चीज और नोट करनी कि यहाँ पे जो इसका परास रहता है ना, वो परास लगभग एक सौ सत्तर डिग्री तक रहता है, ठीक है। यानी आपको पता है एक सौ अस्सी डिग्री का मतलब ऐसे सीधा, एक सौ सत्तर का मतलब इतना, मतलब लगभग इतना इसका परास रहेगा। बहुत अच्छा इसकी रेंज के ऊपर इसकी स्केल बनी हुई रहती है, जो अपने लिए क्या रहता है, एक तरीके से लाभदायक रहता है। इसके अलावा अपन ने क्या लाभ पड़ा, इसका लाभ पड़ा कि इसके अंदर शक्ति की खपत कम रहती है, इसके अलावा स्टेरिलाइजेशन क्षति भी कम होएगी। और हानि के अंदर क्या देखा अपन ने, ये महंगा होता है और उम्र के बाद के साथ इसकी दक्षता क्या हो जाएगी, घट जाएगी। और दक्षता क्यों घटती है मैंने बताया अभी, क्योंकि उम्र के साथ जो चुंबक होता है ना, यानी स्थायी चुंबक होता है ना, वो क्या करता है, अपने चुंबकत्व की प्रॉपर्टी को क्या करने लग जाता है, लूज करने लग जाता है। और चुंबकत्व की प्रॉपर्टी लूज होएगी तो वो जो मीटर का स्पिंडल चुंबकत्व के बल के कारण घूम रहा था ना, वो अपनी पूरी दक्षता के साथ क्या नहीं कर पाएगा, घूम नहीं पाएगा। ठीक है, अब जैसे इस यूनिट इसी टॉपिक के अंदर एक टॉपिक और आता है, उस टॉपिक को हम लोग बोलते हैं, क्या बोलते हैं उस टॉपिक को हम लोग बोलते हैं कि भाई जो आपने जो भी मीटर इस्तेमाल करा है, होप आपने ये नोट कर लिया होगा, तो आगे अपन चल रहे हैं इसके बारे में। भाई उस टॉपिक के हिसाब से क्या है, देखिए ना, आपने क्या करा, इस इंस्ट्रूमेंट से दो प्रकार के कोई भी इंस्ट्रूमेंट बना लिए। जैसे अगर आपने एमीटर बना लिया और जैसे आपने वहां पे क्या इस्तेमाल कर लिया, वोल्ट मीटर बना लिया। ठीक है, तो इसके अंदर एक टॉपिक और आता है जिसको हम लोग बोलते हैं रेंज एक्सटेंशन। क्या बोल रहा हूं मैं, रेंज एक्सटेंशन मतलब परास वृद्धि, परास वृद्धि। ठीक है, इसका मतलब क्या है कि जो भी मीटर है ना, वो मीटर जिस भी रेंज के लिए बना हुआ है, उदाहरण के लिए अगर आप एमीटर की बात करते हो, जैसे अपन एमीटर को ही पहले पढ़ेंगे, अगर आप एमीटर की बात करते हो तो अगर आप कोई भी मीटर लेके आए जो मीटर की रेंज है कि भाई वो जीरो से पाँच एम्पेयर तक नाप सकता है, कितना नाप सकता है, जीरो से पाँच एम्पेयर तक नाप सकता है। तो परास वृद्धि या रेंज एक्सटेंशन का मतलब ये है कि आप इसी मीटर का उपयोग कैसे करो कि भाई मैं इसी मीटर का उपयोग करना चाह रहा हूं कि ये मीटर दस एम्पेयर धारा को नापे। तो अब वो कैसे संभव होगा, वो ऐसे संभव होगा कि जब भी आप एमीटर की बात करते हो तो एमीटर के अंदर अपने को क्या पता है, एमीटर का जो आंतरिक प्रतिरोध होता है ना वो कितना होता है, वो शून्य के करीब रहता है। ठीक है, शून्य तो संभव नहीं है पर शून्य के करीब रखने की कोशिश करते हैं। ठीक है, अब जैसे अगर आप पांच एम्पेयर का कोई भी मीटर ला रहे हो ना, तो अगर आपको उसकी रेंज को बढ़ाना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, उस मीटर के प्रतिरोध को कम करना पड़ेगा। और कम कैसे होएगा, देखिए आप मीटर को खोल के तो मीटर की प्रतिरोध को कम नहीं कर सकते। ठीक है, हम लोग क्या करते हैं, वो जो मीटर रहता है ना, उस मीटर के समांतर क्रम में एक प्रतिरोध लगा देते हैं। ठीक है, और अपने को क्या पता है, जब भी अगर समांतर क्रम में प्रतिरोध लगता है ना, तो जो तुल्य प्रतिरोध रहता है वो एक्चुअल प्रतिरोध से क्या हो जाता है, कम हो जाता है। आप देखना चाहो तो देखिए, अगर हमने जैसे मैं बता यहाँ पे बना देते हैं हम लोग, जैसे एमीटर को अगर आप बात करोगे तो ये जैसे एमीटर है, ठीक है, हम लोग क्या करेंगे, रेंज एक्सटेंड के लिए यहाँ पे इसके समांतर क्रम में एक प्रतिरोध लगा देंगे। ठीक है, अब जैसे इसको कैसे समझेंगे भाई प्रतिरोध कैसे कम हुआ, अभी मान लीजिए कि ये जो मीटर है ना, उसका पहले जो प्रतिरोध था वो दस ओम था, कितना था, दस ओम था, ठीक है। अब आपने समांतर क्रम में कोई भी प्रतिरोध लगाया, उदाहरण के लिए अगर आपने आठ लगाया, सात लगाया, पाँच लगाया, नौ लगाया या दस ही लगाया, जैसे अगर समांतर क्रम में अगर आपने दस ही लगा दिया ना, तो दस लगाने से अपने को क्या पता है, अगर दस और दस ओम अगर समांतर क्रम में है तो इनका तुल्य प्रतिरोध कितना होएगा, अपने को पता है पाँच पाँच ओम होता है। कैसे होता है अपने को पता है, बटा दस प्लस ऑफ एक बटा दस अगर आप सॉल्व करोगे तो ये दो बटा दस हो जाएगा। ये किसके बराबर रहेगा, एक बटा आर के, और आर क्या हो जाएगा, एक तरीके से पाँच ओम हो जाएगा, ठीक है। यानी आपने क्या कर दिया, प्रतिरोध कम कर दिया, और प्रतिरोध कम होता है तो क्या होता है, धारा उसके अंदर से ज़्यादा बहती है, ठीक है। और ज़्यादा बहेगी तो वो क्या करेगा, ज़्यादा धारा को नाप पाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से हम लोग परास में वृद्धि करते हैं, ठीक है। अब परास में वृद्धि करते हैं तो हम लोग यहाँ पे कुछ न्यूमेरिकल पार्ट भी करते हैं। तो उस न्यूमेरिकल पार्ट को समझने के लिए हम लोग क्या देख बोलते हैं कि भाई हमने ऐसा माना कि जब मीटर नॉर्मल स्थिति में था ना, तब उसके अंदर से जो धारा जा रही थी वो कितनी जा रही थी, आई धारा जा रही थी। अब आपने क्या करा, यहाँ पे शंट के अंदर या समांतर क्रम में एक क्या कर दिया, प्रतिरोध लगा दिया। तो अब ये जो धारा रहेगी इस पॉइंट के ऊपर से क्या होगी, दो भागों के अंदर बटेगी। कैसे बटेगी, यहाँ पे जो धारा जा रही है ना, उस धारा को अगर आप I am बोल रहे हो, I am का मतलब क्या है, मीटर की धारा। तो श्रेणी क्रम समांतर क्रम में जो धारा जाएगी वो कौन सी धारा जाएगी, वो जाएगी I minus of I M, क्योंकि I am इधर चल गई तो बची हुई धारा इधर जाएगी। अब इस प्रतिरोध का मान अगर आपने S लिख दिया, S मतलब मैं बोल रहा हूं शंट, ठीक है, और इसका मान अगर आपने आर एम लिख दिया, आर एम का मतलब मीटर का प्रतिरोध, तो रेंज को कैसे लिखेंगे हम लोग, ऐसे लिखेंगे। देखिए ना, अपने को क्या पता है कि ये और ये दोनों के दोनों कैसे हैं, समांतर क्रम में है, और समांतर क्रम में अपने को क्या पता है कि वोल्टेज क्या रहती है, समान रहती है, ठीक है। अगर वोल्टेज समान रहेगी तो वोल्टेज ड्रॉप भी क्या रहेंगे, समान रहेंगे। यानी इस मीटर पे जो भी वोल्टेज ड्रॉप है, जो कि क्या है, यहाँ के प्रतिरोध जो कि क्या है आर एम गुणा यहाँ की धारा जिसको हम लोग बोल रहे हैं I am, ये इसका क्या हो गया, वोल्टेज ड्रॉप हो गया मीटर का। वो किसके बराबर रहेगा, इसके समांतर क्रम में जो प्रतिरोध है ना, उस प्रतिरोध के अंदर वोल्टापात के, और वो क्या है, यहाँ की धारा जो कि क्या है I minus of I M, ठीक है, और यहाँ का प्रतिरोध जिसको हम लोग S से प्रदर्शित कर रहे हैं। तो अगर रेंज एक्सटेंड करने के लिए आपको S का मान ज्ञात करना है तो यहाँ से S का मान आ जाता है आर एम गुणा I am बटा I minus of I M. ये तो क्या हो गया, ये S का मान आ गया जो कि आपने यहाँ पे क्या करा है, समांतर क्रम में संयोजित किया है। अब अगर आपको रेंज निकालनी है ना, तो रेंज निकालने के लिए हम लोग इस समीकरण को सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे अपने को क्या मिलेगा, आर एम I am बराबर, इसको अगर अंदर की साइड अगर आपने गुणा कर दिया तो आई गुणा एस माइनस I am गुणा एस। हम लोग क्या करते हैं, इस I am वाली वैल्यू को एक साइड कर लेते हैं, तो ये जब इधर आई तो ये माइनस का चिन्ह कैसे हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा। तो आर एम I am प्लस क्या हो गया, I am S हो गया, ये किसके बराबर हो गया, I S हो गया। तो अगर आप यहाँ पे I am को कॉमन लेते हो तो यहाँ पे अंदर क्या बच जाएगा, R M plus of S, R M plus of S बच जाएगा, बराबर क्या है, आई गुणा एस, ठीक है, आई गुणा एस। अब I am का अगर वज्र गुणा करते हो ऐसे तो यहाँ पे अपने पास वैल्यू आ जाएगी आई बटा I am बराबर क्या आ रहा है, आर एम प्लस एस बटा ऑफ एस। ये इसका मल्टीप्लाइंग फैक्टर हो जाएगा, जिससे आपको धारा को गुणा करना रहेगा, मतलब कि धारा कितनी बड़ी, ठीक है। इसको और अगर आप सॉल्व करना चाहो तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, देखिए मैं सॉल्व करके बता रहा हूँ हल्का सा। इसको कैसे लिख सकते हैं आप, यहाँ पे लिख रहा हूँ मैं, देखिए ना, यहाँ पे अगर आप लिखोगे तो आप कैसे सॉल्व कर सकते हो, आप इसको अगर सॉल्व करोगे तो ये आर एम बटा एस हो गया प्लस एस बटा एस को अगर आप लिखोगे तो एस से एस कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पे क्या बच जाएगा, एक बच जाएगा, और ये क्या हो गया, इसका मल्टीप्लाइंग फैक्टर हो गया, अगर आपसे ये चीज भी एग्जाम के अंदर पूछी जाए, ठीक है। मल्टीप्लाइंग फैक्टर क्या होता है, I am बटा ये है, देखिए ना गुणांक है ये, ठीक है, क्या है, मल्टीप्लाइंग फैक्टर है। ये क्या है, ये कि भाई कितनी रेंज तक आपने क्या बढ़ाई है, धारा बढ़ाई है, ठीक है। तो ऐसे करके हम लोग इसको सॉल्व करते हैं एमीटर के केस के अंदर। अब देखिए जब भी वोल्टमीटर की बात करोगे तो वोल्टमीटर का प्रतिरोध की, अब भाई वोल्टमीटर में क्या करना पड़ेगा, वहां पे भी अपने को प्रतिरोध से छेड़छाड़ करनी पड़ेगी। अब अमीटर की अगर अपन बात करें तो अमीटर में क्या हो रहा था, अपने को जो प्रतिरोध था उसको शून्य के करीब ले जाना था ताकि क्या होए, जो धारा है वो ज्यादा प्रवाहित हो। और वोल्टमीटर की अगर आप बात करोगे तो वोल्टमीटर का प्रतिरोध कितना होता है अपने को पता है, हमने जब स्टार्ट करा था यूनिट तो पढ़ा था कि जो वोल्टमीटर होता है उसका प्रतिरोध अनंत के करीब होता है, ठीक है। अब अनंत हम लोग बना नहीं सकते, पर जो भी मीटर अपन ने इस्तेमाल करा है ना, उस मीटर के प्रतिरोध को आप अनंत के करीब तो ले जा सकते हो, और अनंत के करीब ले जाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उस वोल्टमीटर के श्रेणी क्रम में एक प्रतिरोध लगाना पड़ेगा, और अगर प्रतिरोध बढ़ेगा तो वो क्या करेगा, वो मीटर ज्यादा वोल्टेज को नाप पाएगा। यानी अगर आपको वोल्टमीटर की रेंज को एक्सटेंड करना है ना, जो कि इसका नेक्स्ट टॉपिक है, क्या बोल रहा हूं मैं, हम लोग अगर वोल्टमीटर की रेंज को एक्सटेंड करेंगे ना तो हमें क्या करना पड़ेगा, वहां पे वोल्टमीटर के श्रेणी क्रम में क्या लगाना पड़ेगा, प्रतिरोध लगाना पड़ेगा। यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, अमीटर के तो समांतर क्रम में लगा रहे हैं, और वोल्ट कैसे होएगा, श्रेणी क्रम के अंदर होएगा, ठीक है। तो जो अगला रहेगा, जैसे अगर अपन सेकंड वोल्टमीटर के बारे में पढ़ते हैं तो वोल्टमीटर के केस में मैं क्या बता रहा हूं, यहाँ पे जो वोल्टमीटर है ना उसके आप क्या करोगे, श्रेणी क्रम में प्रतिरोध को लगाओगे।
ठीक है। अब जैसे अगर आपने ऐसे बोला, जब भी इसको आपने करंट कनेक्ट करा था मीटर को, अगर यहाँ पे टोटल वोल्टेज कितनी जा रही थी, V जा रही थी, उस जो भी पर्टिकुलर सर्किट में आपने वोल्ट मीटर को कनेक्ट कर रखा है, ठीक है। अब अगर आपने यहाँ पे, जैसे यहाँ पे ये जो वोल्ट मीटर है ना, ये वोल्ट मीटर कोई भी V voltage को नाप रहा है, किस वोल्टेज को नाप रहा है, V voltage को नाप रहा है, तो इस प्रतिरोध के ऊपर बची हुई वोल्टेज कितनी हो गई, ये जो टोटल V है ना, इस total V minus of small v, ठीक है। अगर इस प्रतिरोध का वैल्यू अगर आपने आर एस बोल दिया, आर एस का मतलब क्या है, श्रेणी क्रम का प्रतिरोध यानी सीरीज का प्रतिरोध, इसका आपने क्या बोल दिया, आर एम बोल दिया यानी मीटर का प्रतिरोध, ठीक है। तो आप क्या नोट कर पाओगे, यहाँ पे ये जो धारा है ना, इसके अंदर, इसके अंदर किसके अंदर, मीटर के अंदर जो धारा है ना, उस धारा को आप अगर I am से प्रदर्शित कर रहे हो, यहाँ पर अगर आप आर एस का मान ज्ञात करना चाहोगे, भाई I am अपन ने प्रवाहित करा लिया, अब अगर आप आर एस का मान ज्ञात करना चाहोगे तो आर क्या होता है अपने को पता है, वो होता है आर बराबर होता है वी बटा आई, ठीक है। तो यहाँ पे अपने को वैल्यू किसकी निकालनी है, आर एस की वैल्यू निकालनी है। यहाँ पे इस प्रतिरोध की वोल्टेज कितनी है, वी बटा आई करना है ना अपने को, तो यहाँ प्रतिरोध की वोल्टेज क्या है, capital V minus small v, ठीक है, अपॉन यहाँ पे धारा जो कि क्या है, I am ही है, क्यों, क्योंकि यहाँ पे कौन सा क्रम लगा हुआ है, श्रेणी क्रम, और श्रेणी क्रम में क्या होता है, धारा समान रहती है, यानी ये जो धारा है ये वी के वोल्ट मीटर के अंदर और ये जो प्रतिरोध है इसके अंदर क्या रहेगी, समान रहेगी। अब अगर आप इसको सॉल्व करोगे वज्र गुणा करके, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, I am R S बराबर V mi capital V minus of V. अब हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे दोनों साइड है ना, दोनों साइड स्मॉल we का क्या करते हैं, अगर आप भाग दोगे, ठीक है, तो अगर आप आप इसको आगे सॉल्व करोगे तो I am बटा आर एस बराबर बटा ये जो स्मॉल we, ये स्मॉल के वी क्या है, इस वोल्ट मीटर के अंदर जो वोल्टता नापी जा रही है वो वोल्टता, ठीक है, वो किसके बराबर रहेगी, ये जो प्रतिरोध है ये प्रतिरोध गुणा इसके अंदर जो भी धारा जा रही है अब उस धारा के गुणा के कारण। तो अगर आप इसको ऐसे लिखना चाहोगे तो ये क्या हो जाएगा, I am R M बराबर क्या हो गया यहाँ पे, V capital V capital V small v बटा वी। अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो यहाँ पे I am से I am cancel हो गया, यहाँ पे जो वैल्यू आई वो क्या आई, आर एस बटा आर एम बराबर क्या आ गया, वी Capital V minus of small v बटा वी। अगर आप इसका वज्र गुणा करोगे तो आपको क्या मिलेगा, स्मॉल we R S बराबर क्या आ रहा है यहाँ पे, R M capital V minus R M small v। अब अगर आप इसको सॉल्व करोगे, इस वैल्यू को इस साइड में लाओगे तो ये जो समीकरण बन जाएगा वो क्या आ जाएगा, R S capital V sorry small v plus R M small v बराबर आर एम बटा आर एम वी। यहाँ पे आपको क्या करना रहेगा, स्मॉल we को कॉमन लेना पड़ेगा, यहाँ पे R S plus of R M हो जाएगा बराबर क्या हो गया आर एम वी। और अब यहाँ पे वज्र गुणा करने पर आपको क्या मिल जाएगा, ये वी यहाँ पे नीचे आएगा तो कैपिटल वी बटा स्मॉल we बराबर क्या आ जाएगा, R S plus of R M, और ये वैल्यू यहाँ पे नीचे आने पे बटा आर एम। ये यहाँ पे जो गुणांक या मल्टीप्लाइंग फैक्टर है वो ये आ जाएगा वोल्ट मीटर के केस के अंदर। अगर आप इसको और सॉल्व करोगे जैसे वहां पे अपन ने सॉल्व करा था, तो क्या आ सकता है यहाँ पे आप गुणांक यानी मल्टीप्लाइंग फैक्टर को अगर आप लिखोगे तो क्या आ जाएगा, गुणांक बराबर कैपिटल वाई we बटा स्मॉल we बराबर, अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो आर एस बटा आर एम प्लस, अगर आप इसको पृथक करोगे तो आर एम बटा आर एम, अगर दोनों आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे और अपने पास वैल्यू क्या बच जाएगी, वन। ठीक है, तो ये क्या होता है, ये गुणांक होता है वोल्ट मीटर के केस के अंदर। आज के लेक्चर के अंदर हमने क्या डिस्कस करा, हमने MOVING COIL टाइप इंस्ट्रूमेंट के पहले प्रकार permanent magnet moving coil type instrument के बारे में डिस्कशन करा, और हमने क्या चीज़ जानी कि ये जो मीटर होता है, इस मीटर के जो दो प्रकार के मीटर अगर अपन उपयोग कर रहे हैं जैसे वोल्ट मीटर और अमीटर, तो उन दोनों मीटरों की अगर आपको रेंज बढ़ानी है तो वो रेंज कैसे बढ़ाएंगे। होप आज जो अपन ने डिस्कस करा वो आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको मेरी ये क्लास और अन्य क्लासेस अच्छे से समझ में आ रही है और पसंद आ रही है तो आप मेरी क्लासेस को आपके फ्रेंड्स के साथ आपके social media, WhatsApp, Facebook, Telegram के ऊपर शेयर कर सकते हैं और मुझसे अच्छे कंटेंट की उम्मीद करते हुए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। नेक्स्ट क्लास के अंदर हम लोग moving coil type moving coil type instrument के सेकंड प्रकार, जिसको हम लोग डायनामोमीटर टाइप इंस्ट्रूमेंट बोलते हैं, उसको डिस्कस करेंगे। उस क्लास से जो उस टॉपिक को समझने के लिए आप उस क्लास में मेरे साथ जुड़ सकते हैं। Have a nice day.